आप देख रहे हैं UP Tak और इस वक्त हम आगरा में कोरोना मरीजों की जानकारी देने के लिए संजय प्लेस में खड़े हैं। यहाँ की सड़कें सुनसान हैं, इमारतें वीरान हैं, लोग परेशान हैं। आगरा के इस नीम काले माहौल में कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। आज यहाँ कोरोना मरीजों की संख्या बढ़कर छह सौ सड़सठ तक पहुँच गई है। पंद्रह कोरोना मरीजों की मौत हो चुकी है। बयालीस हॉटस्पॉट बनाए गए हैं कोरोना की मार को रोकने के लिए। प्रशासन ने हॉटस्पॉट्स पर आवागमन रोक दिया है। हालाँकि राहत की बात यह है कि कोरोना की मार से पीड़ित दो सौ उनहत्तर मरीज स्वस्थ होकर घर जा चुके हैं। स्वस्थ होने का ये आंकड़ा चालीस फीसदी तक पहुंच गया है और इन आंकड़ों के बीच आगरा की सेंट्रल जेल का एक कैदी एसएन मेडिकल कॉलेज के अंदर कोरोना पॉजिटिव मिला है। जेल प्रशासन के माथे पर चिंता की लकीरें गहरी हो गई हैं। उनकी समझ में नहीं आ रहा है कि कोई कैदी कोरोना पॉजिटिव कैसे हो गया। मार्च महीने से अब तक जेल में कैदियों से कोई मुलाकात नहीं हुई है और कैदी बाहर के किसी व्यक्ति के संपर्क में नहीं है, तो ये कोरोना पॉजिटिव कैसे हो गया। हालाँकि जेल प्रशासन ने चौदह कैदियों को क्वारंटीन कर दिया है, लेकिन दूसरी तरफ प्रशासन से यह भी अनुरोध किया है कि कैदियों की जांच कराई जाए और जो पॉजिटिव कैदी आया है उसकी दोबारा जांच कराई जाए।
एक्चुअली एक बंदी वीरेंद्र कुमार नाम का एक बंदी जो कि झांसी से स्थानांतरित होकर के दिसंबर 2019 में यहाँ पर दाखिल किया गया था, आजीवन कारावास का बंदी होने के कारण। वो बंदी पिछले जब से इस कारागार में आया है तब से कभी भी वो कारागार से बाहर नहीं गया है। पहली बार ये तीस तीन मई को इसको बंदी को हाई ब्लड प्रेशर और ब्रेन स्ट्रोक की शिकायत थी। उसके आधार पर चिकित्सा अधिकारी की सलाह के आधार पर उनको वहाँ पे विशेष उपचार हेतु एसएन मेडिकल कॉलेज भेजा गया था, जहाँ पर बंदी तीन मई से भर्ती होकर उपचार प्राप्त कर रहा है। कल सायंकाल हमें ये जानकारी प्राप्त हुई, एक रिपोर्ट प्राप्त हुई कि ये बंदी कोरोना पॉजिटिव पाया गया है।
इस बीच आगरा में कोरोना के स्याह जाल से कौन बचेगा और कौन फंसेगा कोई नहीं बता सकता है। घरों में जिंदगी कैद है, थमी हुई है, सहमी हुई है, बस किसी तरह से चल रही है। अरविंद शर्मा, आगरा, UP Tak.